Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. नया टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं आज से डिफरेंशियल इक्वेशन, मतलब कि अवकल समीकरण। तो सबसे पहले जानते हैं कि अवकल समीकरण क्या होते हैं। तो सबसे देखो, समीकरण के बारे में आप तो सभी लोग जानते हो कि समीकरण क्या हुआ करता है। समीकरण इसके पहले आप लोग पढ़ करके आए हो कि समीकरण क्या हुआ करता है। ओके, एक इस तरीके की structure f x equal to zero, मतलब यहाँ पर क्या होता था, एक्स का फंक्शन और इधर पे क्या हुआ करता था, जीरो। एक्स का फंक्शन आप कुछ भी ले लो, x cube plus two x square plus one equal to आपने क्या कर दिया, जीरो। तो ये कौन सा समीकरण है, ये है एल्जेब्रिक इक्वेशन। एल्जेब्रिक का मतलब बीजगणितीय समीकरण। कौन सा समीकरण है, बीजगणितीय। तो इसकी इसकी डिग्री थ्री है। इसकी डिग्री कितनी है, थ्री, मतलब तृतीय घात का है ये। आप अपने पास में कोई भी समीकरण लिख लेते रहो तो इसमें सिंगल वेरिएबल का इक्वेशन है, two x plus five equal to zero, ये भी एक रैखिक समीकरण है। Okay, seven x square plus three x plus five equal to zero, ये कैसा समीकरण है, ये आपके पास एक वर्ग समीकरण है। तो अभी तक आपने जो समीकरण पढ़े हैं वो आपने कैसे समीकरण पढ़े हैं, बीजगणितीय समीकरण। ओके, बीजगणितीय समीकरण, और ये आप अंडर the class tenth ही पढ़ के आ गए थे बीजगणितीय समीकरण। फिर इसके बाद आपका सामना होता है किससे, ट्रिग्नोमेट्री से। और ट्रिग्नोमेट्री में आपके पास ऐसे कुछ समीकरण आते हैं जिसका नाम है three sine x plus four cos x equal to zero, है ना। तो यहाँ पर ये जो फलन दिए गए हैं, जो फंक्शन दिए गए हैं, ये कौन से फंक्शन है, ये त्रिकोणमिति फलन या ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है। तो ये जो इक्वेशन कहलाता है, इस इक्वेशन को हम बोलते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन। इक्वेशन हिंदी में इसको बोलते हैं त्रिकोणमितीय समीकरण। ओके, और इसको इंग्लिश में ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन हम बोला करते हैं। तो ये ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन है, है ना। Two tan x equals to zero, ये हो गया। फिर आपने पढ़ा अभी इसी साल ट्वेल्थ में sine inverse x plus cos inverse x equal to कितना, पाई बाई टू, और sine inverse x minus cos inverse x minus pi by two equal to कितना, जीरो।
ज़ीरो।
तो ये भी एक क्या बन गया,
समीकरण।
समीकरण बना है, मगर ये विशेष प्रकार का समीकरण है जो x के हर वैल्यू के लिए सत्य है। तो ऐसा इक्वेशन जो x की हर वैल्यू के लिए सत्य होता है उसको बोलते हैं हम आसमिका। क्या बोलते हैं, आइडेंटिटी, सॉरी, उसको हम बोलते हैं आइडेंटिटी।
असमिका।
समझ गए ना, इसे हम क्या बोलते हैं, आइडेंटिटी। क्लियर हो गया। तो ये जो कहलाती है आइडेंटिटी कहलाती है, मतलब जैसे sine square x plus cos square x equal to one, sine square theta या sine square x plus cos square x equals to one, ये समीकरण नहीं है, समझ गए ना, ये समीकरण नहीं है। इसको हम क्या बोलते हैं, ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी, जिसे कहते हैं सार्वसमिका। क्या बोलते हैं, सार्वसमिका, जो मतलब x के हर मान के लिए सत्य हो। आप जैसे कोई इक्वेशन लिखते हो ना three x square plus two x plus five, ये देखो ये x के हर मान के लिए सत्य नहीं होता, ये केवल x के दो मान के लिए सत्य होता है। एक होता है अल्फा, एक होता है, मगर दुनिया के कुछ ऐसे इक्वेशन है जो x की हर वैल्यू के लिए सत्य है।
बीटा
ऐसे इक्वेशन को बोलते हैं अपन क्या?
सर्वसमीकरण
सार्वसमिका। समझ गए ना? तो इसलिए ये ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी है। क्या है ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी है?
आइडेंटिटी
आप इसे ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन नहीं बोल सकते, इसे ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी बोलना पड़ेगा, because ये x की हर वैल्यू के लिए ट्रू है। हर वैल्यू के लिए क्या है? ट्रू है। चलिए, तो थोड़ा सा इक्वेशन में और इन, इसमें इक्वेशन में और आइडेंटिटी में आपको हल पता चल गया। मतलब हिंदी में यदि बोला जाए तो दो चीज़ें एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर हमारे पास दो रूप में हुआ करते हैं। जैसे जो f x equal to zero मिलेगा वो दो रूप में होता है, एक तो होता है समीकरण और एक होती है सर्वसमिका, ठीक है ना।
एक समीकरण
समीकरण के निश्चित हल होते हैं कि कुछ ही हल होंगे जिनको आप अल्फा बीटा गामा कुछ ही हल होंगे, मगर सर्वसमिका x के हर मान के लिए सत्य होती है, x के हर मान के लिए सत्य होती है।
हर मान
तो एनीवे anyway, हम थोड़ा सा दूर आ गए अपने टॉपिक से, हम पढ़ रहे थे डिफरेंशियल इक्वेशन। तो अभी आपने देखे टाइप ऑफ इक्वेशन। अब डिफरेंशियल इक्वेशन क्या होता है? एक इक्वेशन, एक ऐसा समीकरण जो मिनिमम ये टर्म रखे अपने अंदर। क्या रखे? D y by d x रखे कम से कम, d two y by d x two रखे, d three y by d x three रखे। आपके सिलेबस में इतना ही है। इनको क्या बोलते हैं हम? इनको बोलते हैं डेरिवेटिव टर्म। क्या बोलते हैं?
डेरिवेटिव
डेरिवेटिव टर्म। हिंदी में बोलते हैं इन्हें अवकलज पद, अवकलज पद। तो एक ऐसा समीकरण जो आपके अपने अंदर इन टर्म्स को रखता है, एक ऐसा इक्वेशन जो अपने अंदर इन टर्म्स को रखता है, डेरिवेटिव टर्म्स को रखता है, ऐसे इक्वेशन को हम क्या बोलते हैं? डिफरेंशियल इक्वेशन।
इक्वेशन
मिनिमम इतना तो होना चाहिए, ओके। ऐसे इक्वेशन को हम बोलते हैं डिफरेंशियल इक्वेशन। आइए देखते हैं डिफरेंशियल इक्वेशन, हम देखते हैं कि कौन कौन से होते हैं डिफरेंशियल इक्वेशन। और फिर ये इधर कुछ भी होगा, इक्वेशन है मतलब इक्वल तो होगा, और राइट साइड में क्या होगा?
zero
zero. Standard form के लिए सबके राइट साइड में क्या बनाना पड़ेगा?
zero
zero. जैसे हम कुछ भी लिखते थे, भले ही हम लिखते थे y equal to m x plus c, मगर स्टैंडर्ड फॉर्म के लिए हम एम एक्स को इधर लाते थे, y को इधर लाते थे, c को एक तरफ लाते थे, इक्वल टू कितना?
zero
zero. तो ऐसे ही कोई भी इक्वेशन आपके पास बनता था टेंथ क्लास में, a x plus b y plus c equal to, ये इसका स्टैंडर्ड फॉर्म हुआ करता था, ठीक है ना।
zero
तो स्टैंडर्ड फॉर्म पता लगाने के लिए आपको सबको एक तरफ लाना पड़ेगा, राइट साइड में क्या बनाना पड़ेगा? जीरो। तो ये कहलाते हैं आपके अवकल समीकरण। कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं अवकल समीकरण के हम। जैसे हमारे पास कोई एग्जाम्पल है three d y by d x plus four x equal to कितना? जीरो। ये है four x square d two y by d x two plus three x y plus five y square equal to कितना? ज़ीरो। भाई कुछ भी लिखा हो, है ना, बस आप ये देखो कि आपके पास कम से कम ये मौजूद हो तो आपके पास ये क्या हो जाएगा? डिफरेंशियल इक्वेशन।
Equation.
समझ गए ना?
Yes sir.
चलिए, आप जानते हैं डी बाई डी एक्स को दुनिया क्या बोलती है? वाई डैश के नाम से ही बोलती है, है ना।
Yes sir.
तो और d two y by d x two को क्या बोलती है?
Y double dash.
Y double dash के नाम से ही बोलती है। तो कुछ इक्वेशन आपके सामने ऐसे भी आ सकते हैं, y dash plus two y double dash plus y y dash equal to कितना? ज़ीरो। तो बताइए ये भी कौन सा समीकरण है?
D
differential equation, अवकल समीकरण ये भी है, ठीक है ना।
yes sir.
तो अवकल समीकरण में जो हमारा पहला टॉपिक आता है कि अवकल समीकरण की पहचान करना, अवकल समीकरण की पहचान, आइडेंटिफाई करना अवकल समीकरण को। पहचान के लिए अवकल समीकरण में दो चीजें होती हैं, एक होती है इसकी ऑर्डर, क्या होती है, जिसे हिंदी में बोलते हैं कोटि, क्या बोलते हैं, और दूसरी होती है इसकी डिग्री, डिग्री को हिंदी में बोलते हैं घात।
Order. Code.
ओके, तो ऑर्डर यानी कोटि और घात पहचानने को हमको आता है। तो देखिए मैं बताता हूं आपको ऑर्डर क्या होती है और डिग्री क्या होती है। मान लीजिए ऑर्डर का मतलब होता है कि किसी इक्वेशन में हाईएस्ट बार डेरिवेटिव, कितना अधिकतम अवकलज उपस्थित है, मैक्सिमम टाइम्स ऑफ डेरिवेटिव।
Code.
ये देखिए, ये आपके पास एक अवकल समीकरण है। ओके, ये देखिए जो अवकल समीकरण है ये किस वेरिएबल में दिया गया है?
Yes sir.
Y में है। किसमें है?
Y.
Y में। मतलब यहां पर जो परतंत्र है, जो डिपेंडेंट है, वो कौन है?
Y.
Y। और जो उछल कूद रहा है, जो x है, समझ गया ना, वो कौन कौन है? X है। तो इंडिपेंडेंट यहां पे कौन है?
X.
X है। इंडिपेंडेंट कौन है?
X.
X है। क्योंकि जितना भी अवकलन किया गया है y का, किसके रिस्पेक्ट में किया गया है?
X
X के रिस्पेक्ट में। अब आपको बताना है कि यहां पर इसकी कोटि कितनी है और घात कितनी है। तो देखिए सबसे ज्यादा बार कितने बार डिफरेंशिएट किया गया है, इसमें है दो बार, इसमें है एक बार और इसमें एक बार भी नहीं।
दो बार। Yes sir.
तो सबसे ज्यादा डिफरेंशिएट किसने कितने बार किया गया है? इसमें किया गया है दो बार।
दो बार।
तो जो सबसे ज्यादा डिफरेंशिएट किया गया होगा उसकी कितने बार अवकलज किया गया है उतने नंबर को ही लिखते हैं अपन कोटि। तो यहां पर जो डिग्री इसकी ऑर्डर आएगी वो कितनी आएगी?
दो।
टू, क्योंकि यहां पर दो बार इसको डिफरेंशिएट किया गया है। और हाईएस्ट डेरिवेटिव टर्म के ऊपर की पावर को ही डिग्री बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डिग्री। तो यहां पर जो इसकी डिग्री है, हिंदी में घात बोलते हैं, इक्वल टू कितनी है?
वन।
वन। और ऑर्डर यानी कि इसकी जो कोटि है वो कितनी है? टू है। समझ में आया? अब आपको एक चीज याद रहे कि घात लिखते समय कुछ चीजों का ध्यान रखना। घात के पद को लिखते समय ये रखिएगा कि जो भी आपका डी बाई डी एक्स का टर्म है वो फलन से मुक्त होना चाहिए। क्या होना चाहिए?
फलन से मुक्त।
फलन से मुक्त होना चाहिए, फंक्शन से फ्री होना चाहिए, किसी की पावर में किसी के अंदर नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा हो गया तो आपकी घात जो होगी वो परिभाषित नहीं होगी, आपकी घात परिभाषित नहीं होगी।
नहीं।
एग्जाम्पल के लिए आपके पास लिखा है e की power d y by d x, लो, और प्लस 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 जो है d two y by d x two equal to zero. तो बताइए इसकी ऑर्डर कितनी है, कोटि कितनी है, टू, और मैं बोलूँगा इसकी डिग्री कितनी है, तो आंसर क्या है, परिभाषित नहीं, क्योंकि e की पावर में भाई साहब x आता है, क्या आता है, x, और आपने बदलाव रख दिया e की पावर में d by D x, है ना, d by D x तो डेरिवेटिव टर्म है, तो इसकी डिग्री परिभाषित नहीं है।
दो। परिभाषित एक यस सर। नहीं है।
ऐसे ही आपके पास में अगर कहीं पर भी साइन आ जाए, sine d by d x, तो बोलो परिभाषित होगी डिग्री, कभी नहीं, समझ गए ना। लॉग के अंदर आ जाए आपके पास डी बाई डी एक्स, तो बोलिए परिभाषित होगी नहीं, तो इन जगहों पर आपकी डिग्री जो होती है परिभाषित नहीं होती है।
नो सर।
ओके, तो चलिए देखते हैं कुछ एक क्वेश्चन जल्दी जल्दी से। हाँ, ये आपके सामने कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, बताइए इसकी। हाँ, इसकी कोटि कितनी है, एक, और घात कितनी है, एक, बिल्कुल सही।
एक घात एक।
इसकी कोटि बताइए और घात कितनी है, एक।
एक घात एक।
चलिए तीसरे वाले की कोटि बताइए, एक, घात भी कितनी है, एक है।
एक घात एक। एक।
चौथे वाले की कोटि बताइए, एक, और घात भी कितनी है, एक है।
एक। एक।
पांचवे वाले की कोटि बताइए, दो, और घात कितनी है, एक।
दो। एक।
छठवें वाले की कोटि बताइए, कोटि दो है, और घात कितनी है, एक है, क्योंकि डी बाई डी एक्स भी डी, इसकी पावर जो है हाईएस्ट पावर इसकी देखा करो, है ना, कोटि वाले की।
कोटि दो। घात एक। यस सर।
चलिए छठे वाले की कोटि बताइए, दो, और घात कितनी है, एक, बिल्कुल सही।
दो। एक।
आ, सातवें वाला होगा, छठवा भी हो, सातवां होगा। आठवें वाले की कोटि बताइए, दो, और घात कितनी है, एक, ठीक ना।
दो। एक।
नौवें वाले की कोटि बताइए, दो, और घात भी कितनी है, दो है।
नौ दो। दो।
दसवें वाले की कोटि बताइए, तीन, और घात कितनी है, एक है।
तीन। एक।
ग्यारहवें वाले की कोटि बताइए, और घात कितनी है, परिभाषित नहीं है।
चार। परिभाषित
ये देखिए यहाँ पर साइन के अंदर आ चुका है, इसलिए इसकी घात परिभाषित नहीं होगी।
नहीं।
बारह वाले की कोटि बताइए, एक, और घात कितनी, हाँ ये देख लो कोटि एक है, क्योंकि एक बार अवकलज हुआ है, और घात कितनी है, तीन है।
एक। तीन।
यस, तेरह वाले की कोटि बताइए, दो है, और घात कितनी है, एक है।
दो। एक।
चौदहवें वाले की कोटि बताना है, रुक जाओ भाई, ये क्वेश्चन थोड़ा आराम से संभल के करना, इसको करने के लिए अपन को थोड़ा सा विंडो पे चलना पड़ेगा। चलो भाई तो लेके चलते हैं इस क्वेश्चन को। हाँ, ये क्वेश्चन थोड़ा सा आपको घुमा रहा है और घूमने के लिए तैयार रहिए। इस ऐसे टाइप के क्वेश्चन में आपको कुछ ना कुछ तो घुमाने को कई बार आ जाता है। देखिए y इक्वल टू एक्स है और d by D x है equal to a under root one plus d by d x का होल स्क्वायर। भाई रूट ये कहलाता है करणी चिन्ह, क्या कहलाता है, करणी चिन्ह, समझ गए ना।
करनी चाहिए।
ये जो पावर्स हुआ करती हैं, है ना, कम, इनकम्प्लीट पावर, इनको करणी चिन्ह बोलते हैं। तो रूल ये हुआ करता है कोटि का कि सॉरी घात का, कि आप जो है इनको मुक्त करो। आप क्या करो, इनको किससे मुक्त करो, करणी चिन्ह से।
मुक्त कर करनी
तो एक काम करो, आप y के साथ यहाँ पे ले आओ y minus x d by d x equal to a under root one plus d by d x का क्या, होल स्क्वायर।
divide
दोनों पक्षों का वर्ग कर दो बेटा, तो ये हो जाएगा y minus x d by d x का होल स्क्वायर इक्वल टू, इसको खोल दो ए स्क्वायर और ब्रैकेट में one plus d by d x का क्या, whole square, ठीक है ना।
होल
चलिए अब इसको खोलते हैं। देखिए इसको अपन ओपन करते हैं तो y का कितना हो जाएगा, y square minus two x y d by d x और plus x square d by d x का whole square, d by d x का whole square equal to a square, और यहाँ पे कितना है, ए स्क्वायर का मल्टीप्लाई कर दीजिए वन के साथ a square plus a square d by d x का होल स्क्वायर।
D x whole
अब ये पूरा खुल चुका है। अब बताइए इसकी कोटि कितनी है, ऑर्डर कितनी है, एक है, और बताइए घात कितनी है, बिल्कुल सही, समझ गए ना।
कोटि एक है। दो।
अगर मान लीजिए इन केस यहाँ पर d two y by d x two होता, यहाँ पर अगर यहाँ पे क्या होता d two y by d x two, तो ओपन करने पर आप की ऑर्डर कितनी आती, टू, और डिग्री भी कितनी आती, दो, क्योंकि जब इसको ओपन करते तो यहाँ पे भी तो स्क्वायर हो जाता ना।
D x दो। Two. Yes sir.
हाँ, तो ध्यान रखिएगा इसको आपको इस तरीके से सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है, डन।
Yes sir.
तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन भी हो गया, ठीक है ना। तो अभी आज के लिए इतना ही। आपको अब नेक्स्ट क्लासेस में इस तरीके के और क्वेश्चंस कराए जाएंगे और हम सॉल्व करेंगे समीकरण बनाना, समीकरणों को हल करना, ये क्वेश्चंस हम सॉल्व करेंगे। चलिए, thank you so much for being with Lokesh sir unlimited study zone. Have a nice day, bye bye.